तो दोस्तों नोटिसों की तरफ चलें उससे पहले एक जरूरी बात और है, वो भी देख लीजिए। काफी सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो D triple S B online dot N I C dot in पे साइन इन नहीं कर पा रहे हैं। साइन इन न होने का एक रीजन मैं अभी आपको बता देता हूं। जैसे ही आप क्लिक टू साइन इन पे क्लिक करते हैं, इस तरह से आपके सामने ऑप्शन आती है। तो यहाँ डेट ऑफ बर्थ है, टेंथ का रोल नंबर आपको डालना है, टेंथ का पासिंग ईयर और जो आपका पासवर्ड है वो यहाँ फिल करना है और ये विजुअल कोड है ये डाल के साइन इन करना है। उसके बाद ऑप्शंस आ जाएंगे, व्यू रिजल्ट पे क्लिक करके आप रिजल्ट देख सकते हैं। तो काफी सारे ऐसे कैंडिडेट है कि हम सारी यहाँ डिटेल्स फिल कर रहे हैं पर लॉगिन नहीं हो पा रहा है, जबकि हम एग्जाम भी दे के आए हैं। तो अगर आप एग्जाम दे के आए हैं तो जिस समय आपने आवेदन किया था तो एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट आपने निकाला होगा, तो उस एप्लीकेशन फॉर्म के प्रिंट आउट पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा। तो आप वो रजिस्ट्रेशन नंबर देखिए, हो सकता है आपने कैफे से या हो सकता है गलती से ही टेंथ का रोल नंबर गलत फिल कर दिया हो रजिस्ट्रेशन करते वक्त, तो आप देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर, सबसे पहले आपको डेट ऑफ बर्थ दिखाई देगा रजिस्ट्रेशन नंबर में, जो उसमें दिखाई दे रहा है वो यहां फिल कीजिए। टेंथ का रोल नंबर अगर गलत आपका फिल हो गया है रजिस्ट्रेशन में तो रजिस्ट्रेशन नंबर में वो देखिए टेंथ का रोल नंबर वो यहां फिल करिए और पासिंग ईयर भी आपको दिखाई दे जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर के लास्ट में, जो पासिंग ईयर वहां है वही यहां फिल करें। उसके बाद जो आपका पासवर्ड है वो डालें और विजुअल कोड डाल के साइन इन कर लें। फिर आप बोलते हैं कि हम पासवर्ड भूल चुके हैं, तो कोई इशू नहीं है, आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके अपना पासवर्ड रीसेट करते हैं, कर सकते हैं। पर पासवर्ड रीसेट करते वक्त भी आप ध्यान रखिएगा, रजिस्टर करते वक्त जो डेट ऑफ बर्थ आपने डाला है, टेंथ का रोल नंबर जो आपने डाला है और पासिंग ईयर जो आपने डाला है वही आपको वहां फिल करना होगा, तभी आपके पास ओटीपी आएगा, वरना आपके पास ओटीपी नहीं आएगा। और एक इशू और हो रहा है कैंडिडेट्स के साथ, कई कैंडिडेट्स ने डबल रजिस्ट्रेशन कर रखा है, टेंथ के रोल नंबर से रजिस्ट्रेशन कर लिया, उसका पासवर्ड वगैरह भूल गए या दोबारा से आवेदन करने गए कैफे पे, तो कैफे वाले ने दोबारा से उनका रजिस्ट्रेशन कैसे किया, टेंथ के रोल नंबर के आगे या पीछे एक जीरो लगा के रजिस्ट्रेशन कर दिया, कुछ टेंथ के रोल नंबर में बदलाव करके रजिस्ट्रेशन कर दिया। तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कीजिए और उस रजिस्ट्रेशन नंबर के अकॉर्डिंग यहां साइन इन कीजिए। आज है सात जनवरी दो हज़ार बाईस, समय हो चुका है शाम के छह बज के और पैंतीस मिनट। तो उम्मीद है अब शायद ही कोई नोटिस हमें DSSSB की तरफ से देखने को मिलेगा। जितने नोटिस आने थे आज की डेट में वो आ गए हैं। कुल मिला के छह नए नोटिस जारी किए गए हैं। तो एक एक करके देख लेते हैं बिल्कुल विस्तार से। ये है आज का पहला नोटिस। सभी नोटिसों पे आपको आज की ही डेट दिखाई देगी, सात जनवरी दो हज़ार बाईस। नोटिस नंबर तेरह सौ चालीस है, स्टेनोग्राफर हिंदी पोस्ट कोड सात बटे बीस से जुड़ा हुआ। तो इनका स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया गया है। पहले इनका रिटर्न हुआ था, रिटर्न में फिर कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया था स्किल टेस्ट के लिए, तो अब इनका स्किल टेस्ट कंडक्ट करा लिया गया है। एक सौ चार कैंडिडेट का स्किल टेस्ट लिया गया था। इन एक सौ चार में से सत्ताईस कैंडिडेट ऐसे हैं जो स्किल टेस्ट को क्लियर कर गए हैं, जिनका स्किल टेस्ट क्लियर हो गया है, ये यहाँ रोल नंबर दे दिया गया है। तो वैकेंसियाँ यहाँ सिर्फ छः ही हैं, अनरिजर्व की पाँच और ओबीसी की एक। अब उसी के अकॉर्डिंग इन सत्ताईस कैंडिडेट्स में से जो टॉप में कैंडिडेट हैं उन्हें डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है DSSSB की तरफ से। और जो इनकी कट ऑफ रही है वो है कुछ इस प्रकार से, अनरिजर्व्ड की 5 वैकेंसियां कट ऑफ रही है 113.5 और ओबीसी की एक वैकेंसी के लिए कट ऑफ रही है 83.5। और सिलेक्टेड कैंडिडेट, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं 13 जनवरी 2022 से और 7 जनवरी 2022 तक, मतलब 15 दिन का समय इन कैंडिडेट्स को दिया जा रहा है। आज का अगला नोटिस फर्स्ट रिकॉल नोटिस है electrical overseer in labour department post code 41/20 से जुड़ा हुआ। ये दो कैंडिडेट हैं, इनके ये डॉक्यूमेंट पेंडिंग में हैं, तो DSSSB की तरफ से इन्हें अपने ये डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए एक मौका और दिया जा रहा है 8 जनवरी 2022 से और 17 जनवरी 2022 तक। इसके बाद आज का अगला नोटिस ये जुड़ा हुआ है, ये देखिए notice for release of marks and short listing of candidates for skill test typing and transcript for the post of junior stenographer English post code 23/21 से जुड़ी हुई अपडेट आ गई है। काफी इंतजार कर रहे थे कैंडिडेट इस नोटिस का, तो आखिरकार जारी कर दिया गया है। आज टोटल 4688 कैंडिडेट ने ये एग्जाम दिया था 26 नवंबर 2021 को। अब इन सभी चार हजार छह सौ अट्ठासी कैंडिडेट्स के मार्क्स DSSSB की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। ये सभी candidate DSSSB online dot N I C dot in पे अपने अकाउंट में लॉगिन करके, साइन इन करके अपने मार्क्स चेक कर सकते हैं। यहाँ टोटल 13 वैकेंसियां आई थी, ई डब्ल्यू एस की एक, अनरिजर्व की 8, ओबीसी के 3, एससी की 1 और इसमें एक्स सर्विसमैन की और पीडब्ल्यूडी वीएच की एक पोस्ट भी शामिल है। तो अब कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया है स्किल टेस्ट के लिए। इन 4688 में से 151 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया है स्किल टेस्ट के लिए। अब इन 151 कैंडिडेट का शॉर्टलिस्ट होगा इन कट ऑफ मार्क्स के अकॉर्डिंग। ये देखिए टोटल वैकेंसी 13, एक सौ इक्यावन total short listed candidate. EWS की एक वैकेंसी के लिए 12 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, कट ऑफ रही है एक सौ उनतीस पॉइंट एक आठ। अनरिजर्व की 8 वैकेंसी के लिए 93 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, कट ऑफ रही है 125। ओबीसी की 3 वैकेंसी के लिए 44 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, कट ऑफ रही है 115.87। एससी की एक वैकेंसी के लिए 12 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, कट ऑफ रही है 117.15। और एक्स सर्विसमैन की एक पोस्ट नॉन क्वालिफाइड, कोई भी क्वालिफाई नहीं है, नील है, इंक्लूडिंग पीडब्ल्यूडी। दो वैकेंसियों के लिए 17 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया स्किल टेस्ट के लिए, कट ऑफ रही है 60.82। अब चलते हैं आज के अगले नोटिस की तरफ। ये नोटिस जुड़ा हुआ है pgt history female post code 79/20 से। तो एक कैंडिडेट है जिनका रोल नंबर यहाँ दे दिया गया है, इन्होंने डिग्री कर रखी थी मास्टर्स डिग्री बुद्धिस्ट स्टडी में। तो ये पूछा गया था कि ये एलिजिबल है या नहीं है, तो यूजुअल डिपार्टमेंट ने बोल दिया है कि ये जो डिग्री है ये मान्य नहीं है pgt हिस्ट्री फीमेल के लिए, तो इनका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया गया है। अब इनका कैंडिडेचर मान्य कर लिया गया है, एक कैंडिडेट और लिए गए हैं, ये देखिए। तो अब इनकी कट ऑफ कुछ इस प्रकार से है, अनरिजर्व की 149.5, ओबीसी की 136.2, ईडब्ल्यूएस की एक सौ उनतालीस पॉइंट चार छः, एसटी की एक सौ इक्कीस पॉइंट एक पाँच, पीडब्ल्यूडी ओएच की एक सौ नौ पॉइंट तीन छः, पीडब्ल्यूडी वीएच की एक सौ अड़तीस पॉइंट नौ छः। आज का अगला notice pgt history female post code 79/20 से ही जुड़ा हुआ रिजेक्शन नोटिस है। एक एक कैंडिडेट है, इनका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया गया है। रीजन यहाँ इस नोटिस में बिल्कुल विस्तार से दिया गया है, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं।
आज का अंतिम notice, notice for declaration of marks and calling of e dossier for the post of pharmacist in DTC. Pharmacist post code 9/20 की कट ऑफ जारी कर दी गई है। ये भी बड़ी ही अच्छी अपडेट आई है, इसका भी इंतजार कर रहे थे कैंडिडेट। टोटल 15 वैकेंसियां थी फार्मिस्ट की, इनमें ईडब्ल्यूएस की 1, अनरिजर्व्ड की 6, ओबीसी की 4, एससी की 3, एसटी की 1 वैकेंसी शामिल थी। इनका एग्जाम DSSSB की तरफ से 18 नवंबर 2021 को ऑनलाइन मोड में कंडक्ट कराया गया था। कुल 1434 कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था। अब इन सभी 1434 कैंडिडेट्स के मार्क्स DSSSB की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। ये सभी candidate D triple S B online dot N I C dot in पे अपने अकाउंट में लॉगिन करके, मतलब साइन इन करके अपने मार्क्स चेक कर सकते हैं। और अब इनकी कट ऑफ भी जारी कर दी गई है, तो वहाँ रिमार्क्स में शॉर्ट लिस्टेड या नोट शॉर्ट लिस्टेड लिखा हुआ होगा। अगर आपके marks in cut off marks के अकॉर्डिंग हैं तो आपको शॉर्ट लिस्ट किया गया है। तो ये देखिए, और डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे। ईडब्ल्यूएस एक वैकेंसी है, कट ऑफ रही है 82.75, अनरिजर्व की 17 वैकेंसी कट ऑफ रही है 83.5, ओबीसी की 11 वैकेंसी कट ऑफ रही है 70.5, एससी की 10 वैकेंसी कट ऑफ रही है 67.5, एसटी की 2 वैकेंसी कट ऑफ रही है 64.5। और इन सभी शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स को अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे 8 जनवरी 2022, मतलब कल से, और 22 जनवरी 2022 तक 15 दिन का इन्हें समय दिया जा रहा है। तो ठीक है दोस्तों, आज अभी तक ये 6 नई अपडेट DSSSB की तरफ से निकल के आई। इसके बाद और नए नोटिस जारी किए जाएंगे, वो भी आपको इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा देंगे। उनके लिए आप कर लें चैनल को सब्सक्राइब, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे करें लाइक और शेयर। तो ठीक है, आज और अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।